दोस्तों, इस वीडियो में मैं हमारे एंड्रॉयड फ़ोन का जो फाइल मैनेजर होता है ना, उसको हम लैपटॉप पे कैसे शेयर कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे डाटा ट्रांसफ़र होगा, लैपटॉप टू मोबाइल होगा और मोबाइल से लैपटॉप भी होगा, विदाउट इंटरनेट होगा, विदाउट एनी ऐप होगा, विदाउट डाटा केबल होगा। ठीक है, कुछ भी हम यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको कैसे कर सकते हैं इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको कुछ सेटिंग जो है अपने लैपटॉप में करनी होती है। ठीक है, मोबाइल में कुछ ज़्यादा सेटिंग नहीं करनी पड़ती है। सबसे पहले क्या सेटिंग है ये आप देख लीजिए। आप सबसे पहले आपको आपके मोबाइल का यहाँ पे हॉटस्पॉट ऑन कर लीजिए। ठीक है, और इस हॉटस्पॉट को आपको अपने लैपटॉप को कनेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे वाईफाई सेटिंग जो है इसको मैंने यहाँ पे एनेबल करके रखा हुआ है, तो यहाँ से मेरा फ़ोन जो है ना दोस्तों यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, आप यहाँ पे नीचे वाले कोने में भी देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, अ, मेरा वाईफाई से, अ, मेरा मतलब मेरे फ़ोन से मेरा लैपटॉप जो है वो कनेक्ट है और वो है यहाँ पे वाईफाई के थ्रू। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वाईफाई दिखेगा और नीचे यहाँ पे आपको मोबाइल हॉटस्पॉट दिखेगा। ठीक है, अब आपको मोबाइल हॉटस्पॉट को यहाँ पे एनेबल करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ से आप इसको ऑफ से ऑन करोगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे नेटवर्क नेम रहेगा, मतलब आपके लैपटॉप का नाम रहेगा और नेटवर्क का पासवर्ड रहेगा। यहाँ पे बहुत क्रिटिकल पासवर्ड होता है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। जितना यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे पासवर्ड सेट करके या फिर नाम को भी यहाँ पे सेट करके सेव कर लोगे। ठीक है, अब सेव करने के बाद दोस्तों आपको मोबाइल में क्या करना है, इस हॉटस्पॉट को हमारे मोबाइल को कनेक्ट कर लेना है। मतलब ये तभी एनेबल होता है जब आपके वाईफाई से, मतलब वाईफाई आपका लैपटॉप का वाईफाई आपके मोबाइल से कनेक्ट होगा, तभी ये मोबाइल हॉटस्पॉट जो है ना वो एनेबल होगा। और यहाँ से आप पासवर्ड चेंज करोगे तो आप मोबाइल की स्क्रीन पे देखिए, अब हम, हम जाने वाले हैं यहाँ पे वाईफाई में। ओके, मैं हॉटस्पॉट को यहाँ पे बंद कर देता हूँ। ठीक है, हम वाईफाई में जाएंगे और वाईफाई में आपका ये जो लैपटॉप है ना, इस लैपटॉप को आपको क्या कर लेना है, यहाँ से कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, मतलब आपने जो पासवर्ड यहाँ पे डाला हुआ है वही आप मोबाइल में डालोगे तो आपका वाईफाई से, आपके लैपटॉप से आपका मोबाइल जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद इतनी सेटिंग आपको करनी है, कुछ ज़्यादा करना नहीं है आपको। ठीक है, अब हम आ, क्या करेंगे, यहाँ से जो आईपी एड्रेस दिख रहा है ना आपको, इसको हमें यहाँ से कॉपी कर लेंगे। ठीक है, क्योंकि इस आईपी एड्रेस से ही हमारा फाइल मैनेजर जो है ना वो सेव यहाँ पे शेयर होने वाला है, तो आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है। ठीक है, अब इसको हम क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद दिस पीसी में आएंगे और दिस पीसी में दोस्तों आपको यहाँ पे दिस पीसी में आने के बाद आप अभी मोबाइल में देखिए, आपको जाना है फाइल मैनेजर में।
फाइल मैनेजर में आपको लेफ्ट और टॉप में यहाँ पे थ्री लाइन दिखेगी, ठीक है, कुछ इस प्रकार से थ्री लाइन यहाँ पे ऊपर होने वाली है। इस पे आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको एक एफटीपी मिलेगा, ठीक है। एफटीपी एक तभी काम करेगा जब आपका मोबाइल लैपटॉप से कनेक्टेड होगा वाईफाई के थ्रू। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो वाईफाई स्टेटस यहाँ पे ऑन है, तो हम यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। अब स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मोबाइल की स्क्रीन पे देखिए एक एड्रेस आपको शो कर रहा है, ठीक है। इस एड्रेस को क्या करना है दोस्तों, आपके फाइल मैनेजर में आपको यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है। आप एक बार करोगे तो ये एड्रेस सेव हो जाता है। जब आप नेक्स्ट कभी भी इस प्रकार से आप फाइल शेयरिंग के लिए जाओगे ना तो आपको फिर से टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ती। आपको यहाँ पे टाइप करना है एफ टी पी, उसके बाद आपको इस प्रकार से सिंबल देना है डबल स्लैश, और जो हमने यहाँ पे आईपी एड्रेस को कॉपी किया था ना उसको हम पेस्ट करेंगे, ओके। 202 के बाद यहाँ पे फिर से इस प्रकार से सिंबल 17941, ठीक है। इस प्रकार से हमने अभी क्या किया है, टाइप किया है। आपको यहाँ पे मैं एड्रेस भी दिखाना चाहूँगा, कुछ इस प्रकार से हमने टाइप किया है। जो हमारे मोबाइल में एड्रेस दिखाता ना है उसी को आपको टाइप करना है। आप एक बार टाइप करोगे तो ये एड्रेस सेव हो जाएगा, आपको बार बार टाइप करने की मतलब नेक्स्ट टाइम आपको इसको टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। खाली ये लास्ट के फाइव डिजिट उनको ही आपको टाइप करना पड़ेगा। और हम यहाँ पे दोस्तों अभी लैपटॉप पे एंटर करेंगे ना तो हमारा पूरा का पूरा फाइल मैनेजर कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। मैं आपको फाइल मैनेजर में मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कुछ इस प्रकार से। देखिए मैं फाइल मैनेजर में चला गया, मेरा पहला फोल्डर है जियो कॉल के नाम से। उसके बाद यहाँ पे एक आ, मतलब ये नॉन इंग्लिश फॉन्ट को कुछ इस प्रकार से दिखाता है, ओके। उसके बाद है एसी मार्केट, उसके बाद है अलार्म्स, उसके बाद है एंड्रॉयड, एपीके क्रिएटर, कुछ इस प्रकार से। हम मैं आपको यहाँ पे एपीके क्रिएटर की एक फाइल भी दिखाना चाहूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने एपीके क्रिएटर जो है ना वो क्या किया मैंने मोबाइल में ओपन किया है। अब मैं लैपटॉप में ओपन करता हूँ तो इस, इस प्रकार से हमारी फाइल्स दिखने वाली है, ठीक है। यहाँ पे मुझे लगता है कि एफटीपी सर्वर जो है हमारा डिस्कनेक्ट हो चुका था, ठीक है। हमें इसको फिर से कनेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे एफटीपी होगा, ठीक है, स्टार्ट होगा और हम अब यहाँ से इसको रिफ्रेश कर लेंगे, ठीक है। मैं इसको क्लोज करने के बाद फिर से ओपन कर लेता हूँ, क्योंकि जब हम फाइल मैनेजर में चले गए ना तो इस प्रकार से इसने डिस्कनेक्ट किया होगा। यहाँ पे हम टाइप करेंगे एफटीपी तो एफटीपी हमारा आ जाएगा। यहाँ पे एड्रेस जो है ना वो चेंज हो चुका है, ठीक है, कोई बात नहीं, हम एड्रेस को फिर से ले लेते हैं। यहाँ पे ट्विन कुछ इस प्रकार से एड्रेस है 199 के बाद, सॉरी टू, ये वाले एड्रेस को हम यहाँ से एडिट करेंगे। एड्रेस होगा हमारा two eight zero five seven और फिर एंटर करेंगे तो फाइल मैनेजर हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ से हम एपीके क्रिएटर में से फाइल्स को जो है ना यहाँ से हम यहाँ ले सकते हैं, ठीक है। इसको आप राइट क्लिक करके डेस्कटॉप पे लाकर पेस्ट कर सकते हो। किसी एक फाइल को मैं यहाँ पे पेस्ट भी आपको करके दिखाऊंगा, ठीक है। आ, मैं किसी एक फाइल को ले लेता हूँ यहाँ से। मान लीजिए कि ये डी ओ डॉग जो फाइल है बैकअप पीडीएफ, ठीक है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। और कॉपी करने के बाद दोस्तों हम यहाँ से इसको, ठीक है, कहीं पर भी मैं आपको एक न्यू फोल्डर बना के भी दिखा सकता हूँ। यहाँ पे न्यू फोल्डर बनाएंगे, ठीक है। न्यू फोल्डर को नाम देंगे यहाँ पे एफ टी पी, ओके, और एफ टी पी में हम इसको पेस्ट करेंगे। देखिए ये फाइल यहाँ पे आ रही है और ये फाइल जो है दोस्तों आप मोबाइल पे भी देखिए यहाँ पे डाटा का स्पीड दिखा रहा है 5.3 एम बी पी एस, क्योंकि वो फाइल जो है वो आ रही है और ये विदाउट इंटरनेट हो रहा है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको क्या करूँगा, मेरे फाइल मैनेजर में जाकर F T P folder create हुआ है कि नहीं ये मैं आपको दिखाऊंगा। फाइल मैनेजर में यहाँ पे चले जाएंगे और नीचे होगा हमारा एफ टी पी। देखिए एफ टी पी हमारा बन गया है और यही फाइल डॉक जो है ना वो बैकअप की हमारे मोबाइल में भी आ चुकी है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि हम मोबाइल से इसको कैसे कॉपी कर सकते हैं। हमारा एफ टी पी जो है ना वो डिस्कनेक्ट हुआ होगा, ठीक है। हम फिर से स्टार्ट करेंगे, एड्रेस फिर से चेंज हुआ है, यहाँ पे एफ टी पी डालेंगे और जो 202 इस प्रकार से एड्रेस है हमारा 20501, ओके। और यहाँ से कोई भी एक वीडियो को हम यहाँ पे देखिए डाउनलोड इस प्रकार से है, तो डाउनलोड में से हम किसी को भी किसी भी एक फाइल को यहाँ से कॉपी करेंगे, ठीक है। इस पीडीएफ को हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से हमारा कॉपी हो जाएगा और डेस्कटॉप पर आकर हम इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो पेस्ट करने के बाद ये पीडीएफ दोस्तों देखिए आ चुकी है कुछ इस प्रकार से। मतलब हमने ये जो किया फाइल ट्रांसफ़र किया, ये किया हमने विदाउट इंटरनेट किया, विदाउट डाटा केबल किया, विदाउट एनी ऐप किया, ठीक है। आपके फाइल मैनेजर में अगर ये एफ टी पी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मेरा रेडमी के फ़ोन में ये इनबिल्ट है, सैमसंग के फ़ोन में भी हो सकता है। अगर आपका कोई दूसरा कंपनी का फ़ोन है उसमें ये एफ टी पी नहीं दिखा रहा है ना, तो आप प्ले स्टोर पे जाइए और प्ले स्टोर पर शेयर मी को आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए अगर नहीं दिखाता है। मैंने तीन चार फ़ोन को मैंने यहाँ से क्या किया था, इसको मैंने चेक किया था तो एफटीपी हर एक फाइल मैनेजर में दिखा रहा था, इसलिए हमें कोई ऑल अदर हमें कोई भी ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। अगर नहीं दिखाता है आपके फ़ोन में तो आप क्या कीजिए, इस प्रकार से शेयर मी को ले लीजिए। शेयर मी में क्या दिखाता है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। आप इस प्रकार से ओपन करोगे, ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री लाइन दिखेगी राइट साइड में, ठीक है। थ्री लाइन पे क्लिक कीजिए, शेयर टू पीसी कीजिए और यहाँ पे ये वाईफाई का स्टेटस आ जाता है। फिर हम स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से देखिए ये एड्रेस दोस्तों यहाँ पे आ चुका है। शेयर मी का जो एड्रेस है ना दोस्तों वो कभी भी बदलता नहीं, लेकिन आपके फाइल मैनेजर का जो एड्रेस है ना वो बदल जाता है। जैसे कि अभी इस एड्रेस को मैं डाल के दिखाता हूँ आपको यहाँ पे दिस पीसी में, ठीक है। मैंने इससे पहले एड्रेस डाला होगा इस वाले को, खाली इसका क्या हुआ है 199 से 202 हो गया है और फिर से हमारा यहाँ पे फाइल मैनेजर खुल जाता है। तो एफटीपी नहीं दिखाते तो शेयरमी को ले लीजिए और इस प्रकार से अपना फ़ोन को आप शेयर कर सकते हो लैपटॉप को without internet, without data cable और विदाउट एनी ऐप आपका ये चल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार की और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।